दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूँ Samsung Galaxy M355G Mobile में एप हाइड कैसे क्या जता है और इसके साथ साथ मैं ये भी आपको बताऊंगा जो आप एप हाइड करोगे उसके चोरी चोरी चुपके चुपके चलाना कैसे है तो यहाँ पर इस तरह से app drawer में आप आजाएंगे उसके बाद यहाँ पर three drawer मिलेंगे इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर setting का option आएगा इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ बदिगे hide apps on home and apps screens का option आएगा इस पर क्लिक करेंगे आप यहाँ पर सारी आप आप आजाएंगी जिस भी application को इस moment में hide करना है उस पर इस तरह से टिक लगा दीजे तो फिलिप को hide कर लिया फेस्बूक को hide कर लिया अब done की option पर मैं click कर देता हूँ अब यहाँ पर back करके मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ अब दीजे फेस्बूक और फिलिप कार्ट कहीं पर भी दोस्तो नहीं दिख रहाए ठीक है तो इस तरह से दोस्तो आप इस mode में app hide कर सकते हैं अगर आपका मन हुआ आप hide only app को चलाने का तो चलाएंगे कैसे app drawer में आएंगे और यहाँ पर आपको search पर click करना है फिर 3. आएंगे इस पर click करेंगे setting पर click करेंगे और यहाँ पर so hidden apps का option आएगा इस टिक को आपको जोरू enable करना है उसके बाद अब आपको फिर से search के option पर click करना है जो भी application आपने hide किया है उसका first letter आपको लिखना है जैसे मान लिजे मैंने flip card को hide किया है तो यफ मैं जैसे ही बनाऊंगा तो यहाँ पर flip card आ चुका है तो इस तरह से दोस्तों आप जोरे इस मोल में app hide कर सकते हो